एक अहम खबर की ओर रुख करते हैं। एल्युमीनियम की कमजोर ग्लोबल डिमांड की चिंता से Hindalco के शेयर में आज दबाव देखने को मिल रहा है। दुनिया की दिग्गज एल्यूमीनियम कंपनी यहाँ पर कॉन्स्टेलियम के कमज़ोर नतीजों से डिमांड को लेकर चिंता जताई जा रही है और इसी का असर Hindalco पर भी दिखाई दे रहा है। हमारी सहयोगी आशीषा जुड़ गई हैं तमाम डिटेल्स के साथ। बताइए आशीषा।
बिल्कुल, Hindalco में करीब 6% की गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखी है। पेरिस बेस्ड एल्यूमिनियम मैन्युफैक्चरर है कंस्टेलियम, जिनकी कमेंट्री आई है, काफ़ी कमज़ोर कमेंट्री है। नतीजे भी आए थे वो भी कमज़ोर थे। और अगर कंपनी का नज़रिया बताएं, अक्रॉस सभी सेगमेंट्स उनका नज़रिया काफ़ी कमज़ोर है। एरोस्पेस डिमांड की बात करें तो उनको लगता है कि डिमांड एनवायरनमेंट काफ़ी वीक रह सकती है। इसी के साथ साथ कई दूसरे सेगमेंट्स पर भी उनका नज़रिया काफ़ी नेगेटिव है, जिसका डायरेक्ट इम्पैक्ट नोवेलिस पर दिखेगा। याद रखें, नोवेलिस Hindalco की होली ओन सब्सिडरी है, जो अमेरिका बेस्ड कंपनी है और अमेरिका और यूरोप पर डिमांड कमज़ोर हो सकती है, जिसका इम्पैक्ट दिखाई दे सकता है और इसी के चलते स्टॉक में भी आज गिरावट दिखी है। याद रखें, नोवेलिस की बात करें तो नोवेलिस करीब 20% रेवेन्यू नोवेलिस का ऑटोमोटिव सेगमेंट से आता है और इस कंपनी, ग्लोबल कंपनी का मानना है कि ऑटोमोटिव सेगमेंट पर नज़रिया काफ़ी कमज़ोर है, डिमांड एनवायरनमेंट काफ़ी कमज़ोर है, जिसके चलते नोवेलिस के नतीजों पर इम्पैक्ट दिखाई दे सकता है और इसी के चलते Hindalco के स्टॉक में भी करीब 6% की गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखी है।
ऑलराइट आशीषा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम डिटेल्स यहाँ पर हमें देने के लिए। और उसी के चलते हम देख रहे हैं कि Hindalco में थोड़े से कंसर्न्स भी आते हुए दिखाई दे रहे हैं। करते हैं और अहम खबर की ओर रुख करते हैं। स्कॉट्स कुबोटा से रेलवे बिजनेस की डील की खबर से सोना कॉमस्टार में आज जोरदार तेज़ी देखने को मिल रही है। इस खबर की तमाम डिटेल्स के मुताबिक अगर हम देखें तो एस्कॉर्ट्स कुबोटा 5% टूट गया है। शरद दुबे हमारे साथ जुड़ गए हैं जो इस खबर को समझाएंगे विस्तार से। शरद, स्टॉक पर रिएक्शन देख रहे हैं हम खबर के चलते।
जी बिल्कुल, सबसे पहले जो है सोना कॉमस्टार के लिए जो है एक बेनिफिशियल एक्विजिशन है, क्योंकि वैल्यूएशन जो है फेवरेबल हो गए हैं सोना कॉमस्टार के लिए। और जो खबर यही है कि सोना कॉमस्टार जो है एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा के जो रेलवे डिवीजन है उसको अक्वायर करने वाली है। ये एक्विजिशन जो है लगभग 1600 करोड़ रुपए का रहेगा और ये बेहद आकर्षक लेवल्स पे जो है एक्विजिशंस देखने मिला है। अगर आंकड़ों की बात करें तो 9 टाइम्स EV EBITDA multiple FY24 के लिए है। अभी एक्विजिशन जो है 30 सितंबर 2025 तक जो है कंप्लीट हो सकता है और बहुत सारे जो रेलवे सेगमेंट्स हैं उनमें जो है ये डील करते हैं। HVAC जो होता है, जो आपके AC cooling systems होते हैं, बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं रेलवेज़ के मैन्युफैक्चरिंग में, उसमें जो है यूसेज रहेगी। तो ये एक टाइप से एक्विजिशन जो है वैल्यू एक्रेटिव पहले साल से ही रहेगा, ये मैनेजमेंट का भी स्टेटमेंट आया। तो उसके कारण जो है ऑफकोर्स नंबर्स भी बहुत अच्छे आए, सोना कॉमस्टार के Q2 numbers stable थे, तो उसके कारण जो है एक्विजिशन की बेनिफिट और Q2 numbers की स्ट्रेंथ के कारण तेज़ी देखने मिल रही है सोना कॉमस्टार को लेके। लेकिन दूसरे साइड वही अगर आप देखें एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा के बारे में, तो यहाँ पे स्टॉक्स में जो है गिरावट देखने मिला है। अब इसका कारण यही है कि ओवरऑल कहेंगे जो अनुमानित जो भाव है वो भाव जो है थोड़ी एक्सपेंसिव है। और याद रखिए ये एक हाई मार्जिन बिजनेस है रेलवेज़ का। अगर आप एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा के बारे में बात करें तो इसका लगभग 19% का आता है और जो कंसोलिडेटेड बेसिस पे मार्जिन आता है यहाँ पे एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा का वो लगभग 15 से लेकर 16% तक का रहता है। तो ऑफकोर्स रेलवे की जो बिज़नेस है, हालांकि याद रखिएगा ये एक नॉन कोर बिजनेस है, तो एक टाइप से वो अपनी कोर बिजनेस में ही फोकस करने वाले एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा, बट ओवरऑल बाज़ार को जो है ये ठीक नहीं लग रहा है एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा का, क्योंकि जो वैल्यूएशंस पे हुई हैं वो थोड़ी सी नेगेटिव ज़रूर हैं उनके लिए। एक्सपोर्ट्स में कुल मिला के लगभग 11% हिस्सेदारी जो है इस सेगमेंट से आती थी और ग्रोथ और ज़्यादा मार्जिन है इसका जो है मार ज़रूर पड़ा है। और आगे जाते हुए जो है एक्सपोर्ट्स जो है एस्कॉर्ट्स ने क्या बेचा रेलवे कारोबार में वो भी मैं बता देता हूँ। कंपनी जो है एग्री कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट में ज़्यादा फोकस करती है और उसके अलावा ऑपरेशन और कैपिटल एलोकेशन उस पर भी जो है ज़्यादा कंपनी का फोकस में रहने वाला है। तो एक साइड सोना कॉमस्टार को एक अच्छी एक्विजिशन मिली, दूसरे साइड एस्कॉर्ट्स क्यूबोटा को जो है एक अच्छी हाई मार्जिन बिजनेस से एग्जिट मिला, तो उसके कारण दो अलग अलग स्टॉक रिएक्शंस आपको आज देखने मिल रहे हैं।
शरद, शुक्रिया तमाम डिटेल्स देने के लिए।